ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। बहुत सारे भक्तों का ऑफलाइन टिकट्स के लिए बहुत सारा कंफ्यूजन है। दिसंबर और जनवरी में कौन कौन से दिन ऑफलाइन टिकट्स मिलेंगे कौन कौन से दिन नहीं मिलेंगे, बहुत सारे कमेंट्स हमें आ रहे हैं। इसीलिए यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो ऑफलाइन में टिकट्स लेना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि पूरा प्रोसेस क्या होने वाला है। तो इस वीडियो में हम पर्व दिनों में ऑफलाइन टिकट्स की क्या पद्धति रहेगी और जिस दिन पर्व नहीं है उस दिन ऑफलाइन टिकट्स की क्या प्रोसेस रहेगा, इसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। कौन कौन से दिन ऑफलाइन टिकट्स मिलेंगे, कौन कौन से दिन नहीं मिलेंगे, कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ती है, क्या नए इंतजाम किए गए हैं पर्व दिनों के लिए ऑफलाइन टिकट्स के लिए, इसकी पूरी क्लैरिटी इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। TTD ने ऑलरेडी ऑफिशियल वेबसाइट में पूरी डिटेल्स दी है, जहां पर TTD ने ये बताया है कि कुल नौ काउंटर्स खोले जाएंगे नॉन लोकल्स के लिए और एक काउंटर होंगे लोकल्स के लिए। अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर अपील टू पिलग्रिम्स ऑप्शन पे जाकर क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपको सारे काउंटर्स के नाम वहां पर आपको दिख जाएंगे। आप उन काउंटर्स को नोट कर सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे वैकुंठ एकादशी के दौरान क्या क्या फैसिलिटीज आपको उपलब्ध होंगी काउंटर्स में और क्या TTD चाहता है भक्त किन चीजों के लिए ध्यान देना चाहिए, इन सारी जानकारी आपको उस पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शंस में मिल जाएगी। TTD ने रिक्वेस्ट किया है कि जो भी भक्त वैकुंठ एकादशी पर्व दिनों के दिन आने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल जनवरी सेकेंड से लेके जनवरी 11 तारीख तक, उन्हें श्री कृष्ण तेजा गेस्ट हाउस में रिपोर्ट करना पड़ेगा। जिनके पास भी SSD टोकन्स है वे सबसे पहले इस गेस्ट हाउस पे रिपोर्ट करें। उसके बाद जो भी आपको टाइम स्लॉट दिया जाएगा उसी टाइम स्लॉट पे आप आए, क्योंकि रश बहुत रहने वाला है। साथ ही TTD ने ये भी क्लियर किया है कि जिनके पास दर्शन टिकट है उन्हीं को एकोमोडेशन मिलेगा और साथ में जनवरी फर्स्ट, जनवरी सेकेंड और जनवरी थर्ड को ये तीन दिन एकोमोडेशन ऑनलाइन में बुकिंग नहीं होगी। जिन्हें भी इन तीन दिनों के लिए तिरुमला में एकोमोडेशन की बुकिंग चाहिए वे डायरेक्ट सीआरओ ऑफिस आके इन तीन दिनों के लिए एकोमोडेशन बुक कर सकते हैं। TTD के एक और प्रेस रिलीज में ये भी कंफर्म किया गया है कि जनवरी फर्स्ट को और दिसंबर थर्टी फर्स्ट को यानी न्यू ईयर के आसपास ये दो दिन कोई भी ऑफलाइन टिकट्स नहीं मिलेंगे। जिनके पास ऑनलाइन बुकिंग है वो और जो सर्वदर्शन यानी कि धर्म दर्शन बिना कोई टिकट के जाना चाहते हैं वे इन दो दिनों में जा सकते हैं, लेकिन SSD टोकन्स को इशू नहीं किया जाएगा दिसंबर थर्टी फर्स्ट और जनवरी फर्स्ट को। तो इन दोनों चीजों का भी ध्यान रखें। वैकुंठ एकादशी पर्व के दिनों में आपको रश तो बहुत मिलने वाली है हर counters में। TTD ने ये क्लियर किया है कि हर काउंटर में क्यूआर कोड्स को रखा जाएगा। क्यूआर कोड को आप मोबाइल नंबर से स्कैन कर सकते हैं और आपको पूरे नौ counters के नाम और लोकेशन गूगल मैप थ्रू आपके मोबाइल पर आ जाएंगे, तो आपको डिटेल्स जानना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। किसी भी काउंटर में अगर आप क्यूआर कोड पर अपने मोबाइल को स्कैन करते हैं तो आपको पूरी डिटेल्स नौ counters के मिल जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको एक काउंटर में टिकट नहीं मिलता है तो आप दूसरे काउंटर में भी ट्राई कर सकते हैं। बस ध्यान रहे, दिसंबर थर्टी फर्स्ट और जनवरी फर्स्ट को ऑफलाइन टिकट्स नहीं मिल रहे हैं। पर्व दिन यानी जनवरी दो से लेकर जनवरी ग्यारह तक आपको बिना टिकट के कोई भी दर्शन प्राप्त नहीं होगा मंदिर के अंदर। हालांकि आप तिरुमला में आ सकते हैं, सारी सेवाएं देख सकते हैं, लेकिन मंदिर के बाहर। ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। और जब आप counters में लगते हैं ऑफलाइन टिकट्स के लिए, आपको आधार कार्ड मैंडेटरी है और साथ ही सभी लोगों को काउंटर में खड़े रहना पड़ता है। फैमिली के लिए आप अकेले नहीं खड़े हो सकते। एक आधार कार्ड यानी एक व्यक्ति के लिए एक ही टिकट मिलेगा। इन टिकट counters को रोज सुबह तीन बजे खोला जाता है नॉर्मल डेज में, लेकिन पर्व दिनों के स्टार्ट के समय से यानी जनवरी फर्स्ट को दोपहर दो बजे से ये counters खुलेंगे एकादशी के टिकट्स को देने के लिए। दस दिन के एकादशी टिकट्स को आपको दो बजे से ही शुरू हो जाएगा और एक लॉट में ही यानी पाँच लाख, लगभग पाँच लाख टिकट्स एक ही साथ रिलीज किए जाएंगे दस दिनों के लिए। यानी अगर आप दो तारीख को लाइन में लगते हैं जनवरी दो को, तो आपको कौन से दिन का टिकट मिलेगा ये बताना बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये पूरी तरह से रश पर डिपेंड करेगा। एक ही लॉट में चौबीसों घंटे counters खुले रहेंगे जनवरी एक तारीख से। बाकी दिनों में आपको जिस दिन दर्शन होता है उसी दिन आपको counters पर लगना पड़ता है, लेकिन जनवरी फर्स्ट से दस दिनों के लिए 24 आवर्स counters खुले रहेंगे जब तक पाँच लाख ऑफलाइन टिकट्स खत्म नहीं हो जाते। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट है। साथ ही आपको counters में क्योंकि रश ज्यादा रहने वाला है, TTD की तरफ से ये अपडेट आया है कि counters में वॉशरूम फैसिलिटीज और खाने पीने की व्यवस्था, चाय कॉफी सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा ताकि भक्तों को कोई भी परेशानी नहीं हो। तो इस तरह से पर्व दिनों के लिए एक अलग व्यवस्था है और नॉर्मल डेज के लिए अलग व्यवस्था है ऑफलाइन टिकट्स के लिए। आशा करती हूँ कि अभी ये क्लियर हो गया होगा कि किस दिन हमें ऑफलाइन टिकट्स मिलेंगे, किस दिन नहीं मिलेंगे। अगर आपको हमारा एफर्ट अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।